तो कैसे हो, सब सही है? तो आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए ज़्यादा बेटर होने वाला है जो लोग फीचर फोन को छोड़ के स्मार्टफोन में शिफ्ट करने वाले हैं। जी हाँ, आज के ये वीडियो में हम लोग फोन डिस्कस करने वाले हैं जो आपको 5000 से लेकर 7000 के अंदर आते हैं। तो देखो, बहुत लोग ऐसे हैं जो ज़्यादातर महंगा फोन अफोर्ड नहीं कर सकते हैं और बहुत लोग ऐसे हैं जो ज़्यादा महंगा फोन लेना ही पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि वो लोग अभी फीचर फोन यूज़ करते हैं और उन्हें स्मार्टफोन में शिफ्ट करने में थोड़ा टाइम लगेगा। इसलिए आप सस्ता फोन ले सकते हो, जब आपको सूटेबल हो जाए तो फिर बाद में महंगा फोन ले लेना। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसे पांच ऐसे सस्ते स्मार्टफोन के बारे में जो आपको 5000 से लेकर 7000 के अंदर देखने मिलते हैं और इन सभी फोन्स में आप डे टू डे टास्क बहुत ही आराम से कर पाओगे और दो तीन तो ऐसे फोन है जिसमें आप बहुत ही कमाल का गेमिंग भी कर पाओगे। तो वीडियो में बने रहना, आज की वीडियो में मैं आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगा इन पांचों स्मार्टफोन का और डेफिनेटली इस वीडियो टिल द एंड देखने के बाद आपको एक नया स्मार्टफोन पसंद आ ही जाएगा। तो चलो फिर शुरू करें। तो बात करते हैं इस लिस्ट के हमारे सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में। जो हमारा सबसे पहला स्मार्टफोन आता है वो आता है जियोनी की तरफ से, जियोनी का मैक्स। मतलब जैसा नाम वैसा ही स्पेक्स के साथ में आपको ये फोन आता है। 5499 का फोन है, मतलब 5500 में आपको ये फोन देखने को मिलता है फ्लिपकार्ट के अंदर। दो जीबी की रैम, बत्तीस जीबी की इंटरनल स्टोरेज, मतलब दो जीबी की रैम इनफ होने वाला है इस प्राइसिंग में और बत्तीस जीबी का इंटरनल स्टोरेज जो बहुत ही ज्यादा अच्छा इस प्राइसिंग में आपको देखने को मिल जाता है। 6.1 इंचेस का फुल व्यू वाला डिस्प्ले है जो बहुत ही बड़ा है, एच डी प्लस वाला डिस्प्ले है, इस प्राइसिंग में आपको यही मिलने वाला है। पांच एम पी का आपको सेल्फी कैमरा, थर्टीन एम पी का ड्यूबल बैक कैमरा भी मिल जाता है। डिजाइन भी बहुत ही अच्छा है और पांच हजार मिली एम्पियर की मैसिव बैटरी के साथ में भी आता है जो बहुत ही अच्छा आपको बैटरी लाइफ निकाल के दे देगा। तो आप जियोनी का मैक्स को भी ले सकते हो। 5500 का अगर आपका बजट है तो ये फोन आपके लिए बहुत ही सूटेबल रहने वाला है। सभी फोन्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो बढ़ते हैं अपने अगले स्मार्टफोन में। जो हमारा अगला स्मार्टफोन आता है वो आता है सैमसंग लवर्स के लिए। जी हाँ, सैमसंग का है ये फोन, सैमसंग का गैलेक्सी M01। ये एक ऐसा फोन है जो सबसे सस्ता आपको इस लिस्ट का फोन है, जो आपको मात्र चार हजार नौ सौ निन्यानवे मतलब पाँच हजार का ये फोन आपको देखने मिलता है, जिसमें मिलता है वन जीबी की रैम, सिक्सटीन जीबी के इंटरनल स्टोरेज, जो एक डिसेंट आपको अमाउंट मिल रहा है। बात करते हैं तीन हजार मिली एम्पियर की बैटरी के साथ में आता है, फाइव एम पी का सेल्फी कैमरा और एट एम पी का बैक कैमरा। सबसे अच्छी बात क्या है, इस फोन का ड्यूरेबिलिटी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही स्टडी फोन लगता है और इन हैंड फील बहुत ही अच्छा है। 5.3 इंचेस का आपको एटीन इस टू नाइन का डिस्प्ले है, थोड़ा डिस्प्ले ही पुराना लगता है, बाकी सब इस फोन का बहुत ही ज़्यादा डिसेंट स्पेक्स के साथ में आ जाता है। तो अगर आप एक स्ट्रॉन्ग बजट में हो, 5000 में अगर आपको कोई फोन चाहिए तो सैमसंग का गैलेक्सी M01 की तरफ भी जा सकते हो, वरना आगे वाला फोन को ले लो, थोड़ा ज़्यादा बेटर होगा। लेकिन फिर भी अगर सैमसंग का फोन चाहिए, पाँच हज़ार का बजट है तो इस फोन की तरफ आप जा सकते हो। तो बढ़ते हैं अपने अगले स्मार्टफोन में। जो हमारा अगला स्मार्टफोन आता है वो आता है इन्फिनिक्स की तरफ से। इन्फिनिक्स का स्मार्ट एच डी 2020 वन, जो बहुत ही कमाल के प्राइसिंग में आपको देखने मिलता है। 6000 का बस ये फोन है जो बहुत ही अमेजिंग प्राइस के साथ में आता है। बात करते हैं कुछ बेसिक स्पेक्स के ऊपर कि क्या आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है। तो इस फोन आपको देखने मिलता है 6.1 इंचेस का एच डी प्लस वाला डिस्प्ले, दो जीबी के रैम, बत्तीस जीबी के इंटरनल स्टोरेज के साथ में आता है। और इस फोन में भी आपको बैटरी बहुत ही ज्यादा बड़ी है, मतलब पाँच हज़ार एम एच का मैसिव बैटरी का भी इसमें आपको सपोर्ट देखने को मिलता है। मीडियाटेक का ए ट्वेंटी का प्रोसेसर है, हालांकि प्रोसेसर में ना दम नहीं है, लेकिन हाँ कॉल ऑफ ड्यूटी आप लोएस्ट ग्राफिक्स में इस फोन में प्ले कर पाओगे, जो बहुत ही डिसेंट अमाउंट में चल जाएगा, जो बहुत ही अच्छा हो सकता है। बात करते हैं कैमरा डिपार्टमेंट के ऊपर, तो पाँच एमपी का आपको सेल्फी कैमरा और आठ एमपी का आपको बैक कैमरा भी मिल जाता है। मतलब जिस प्राइसिंग में ये फोन आता है ना, उस प्राइसिंग में इसका डिजाइन बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव है। लगता नहीं है कि छह हज़ार का फोन है, लेकिन हाँ छह हज़ार का आपको मिल रहा है ना। इन्फिनिक्स का स्मार्ट एच डी 2021, इस फोन को भी आप ले सकते हो अगर आपको बड़ा बैटरी का नीड है, डिस्प्ले अच्छा चाहिए और थोड़ा मोड़ा गेमिंग भी प्ले करना है ना, तो ये फोन आपको छह हज़ार के बजट में बहुत ही ज्यादा सूटेबल हो सकता है। तो इस फोन को भी आप ले सकते हो। तो देखो आजकल के समय में जितना ज़्यादा पैसा लगाओगे ना, उतना ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फोन आएगा। बस एक हज़ार एक्स्ट्रा कर लो छह हज़ार में, सात हज़ार में आपको बहुत ही कमाल कमाल के फोन्स देखने को मिलते हैं। तो देखो बात करते हैं अपने अगले स्मार्टफोन के बारे में। जो हमारा अगला स्मार्टफोन है वो आता है माइक्रोमैक्स की तरफ से। जी हाँ, माइक्रोमैक्स का इन वन भी बहुत ही कमाल का फोन है और जिस प्राइस में ये फोन लॉन्च हुआ है, जिस स्पेसिफिकेशन के साथ में आता है, नो डाउट बहुत ही ज़्यादा किलर है और इसमें आप गेमिंग भी कर पाओगे। जी हाँ, बात करते हैं प्राइसिंग के ऊपर, छह हज़ार नौ सौ निन्यानवे मतलब सात हज़ार का ये फोन है, जिसमें आपको मिलता है दो जीबी की रैम, बत्तीस जीबी के इंटरनल स्टोरेज, जो बहुत ही ज़्यादा डिसेंट है और बहुत ही अच्छा रहने वाला है इस प्राइस के अकॉर्डिंग। 6.52 इंचेस का एच डी प्लस वाला डिस्प्ले है जो वाटर ड्रॉपलेट नॉच के साथ में आता है। थर्टीन प्लस टू एम पी का ड्यूअल कैमरा है बैक साइड में, जो बहुत ही ज़्यादा डिसेंट रहने वाला है। साथ में आठ एम पी का आपको सेल्फी कैमरा भी मिल जाता है। पाँच हज़ार मिली एम्पियर की मैसिव बैटरी के साथ में आता है, जो बहुत ही सुपर लगने वाला है। बात करते हैं परफॉर्मेंस डिपार्टमेंट के ऊपर, तो इसमें आपको प्रोसेसर बहुत ही ज़्यादा डिसेंट देखने को मिलता है और इसमें आप गेमिंग भी कर पाओगे। मीडियाटेक का हीलियो जी थर्टी फाइव का प्रोसेसर है, जो एक गेमिंग बजट प्रोसेसर है, बहुत ही ज़्यादा कमाल का आपको परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। कॉल ऑफ ड्यूटी, पबजी और बहुत सारी ऐसे में गेम है, मोबाइल गेम्स आप बहुत ही आराम से इसमें प्ले कर पाओगे बिना किसी लैग का, जो बहुत ही अच्छी बात है। तो अगर आपका सात हज़ार का बजट है तो आप माइक्रोमैक्स का इन वन बी को भी ले सकते हो, जो बहुत ही डिसेंट फोन है। तो बात करते हैं आज की इस वीडियो के आखिरी फोन के बारे में। जो हमारा आखिरी फोन आता है वो आता है पोको की तरफ से, पोको का सी थ्री, जिसमें आपको देखने को मिलता है तीन जीबी की रैम, बत्तीस जीबी के इंटरनल स्टोरेज और जिस प्राइस में ये फोन आता है वो बहुत ही अच्छा है। छह हज़ार नौ सौ निन्यानवे मतलब सात हज़ार का ये फोन आपको मिल जाता है मार्केट में, जो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंचेस का एच डी प्लस डिस्प्ले है, जो वाटर ड्रॉपलेट नॉच के साथ में आता है। पाँच एम पी का सेल्फी कैमरा और ट्रिपल कैमरा आपको बैक में देखने को मिलता है, जिसका डिजाइन मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा है। थर्टीन एम पी का प्राइमरी लेंस है, सेकंड कैमरा आपको टू एम पी का और लास्ट कैमरा टू एम पी का है। पाँच हज़ार मिली एम्पियर की बैटरी इसमें भी आपको देखने को मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स।
और मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव का पावर इसमें भी मिल जाता है। तो 7000 का बजट है तो आप इस फोन को भी ले सकते हो। माइक्रोमैक्स का भी फोन अच्छा है और पोको का भी फोन अच्छा है। तो इन दोनों में से कौन सा फोन आपको अच्छा लगा वो कमेंट कर देना। तो कुछ इस तरह के पांच स्मार्टफोन जो मैं आपके साथ शेयर किया हूँ 5000, 6000 और 7000 की प्राइसिंग में, जो बहुत ही ज्यादा कमाल के निकल के आते हैं, जो आपका डे टू डे टास्क बहुत ही आराम से परफॉर्म कर देंगे। फेसबुक, व्हाट्सअप बेसिक काम इसमें आराम से कर पाओगे और कुछ कुछ तो ऐसे फोन है जिसमें आप गेमिंग भी कर पाओगे। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो जरा कमेंट करके जरूर बताना और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर में जरूर शेयर करना जिन्हें नया फोन परचेज करना ताकि उनका भी मदद हो पाए। तो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ घंटे बटन को टन से दबाना मत भूलना ताकि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो ठीक है व्यूअर्स, मिलते हैं, करते हैं अपने ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, hi fi.